हेलो फ्रेंड्स, तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हमारे कैनन के मॉडल में यहाँ पर ऊपर की तरफ जो CA Mode होता है, जिसको हम Creative AUTO MODE कहते हैं, हम उसको कैसे यूज़ कर सकते हैं और किन किन सिचुएशन में यूज़ कर सकते हैं और कैसे परफेक्ट पिक्चर को क्लिक कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि हमारे जो कैनन के मॉडल में यहाँ पर ऊपर की तरफ जो Creative AUTO MODE होता है, जिसको हम CA बोलते हैं, तो इसका यूज़ है क्या और इसकी ज़रूरत पड़ी क्यों। तो जैसे कि हम जानते हैं कि जैसे कि यहाँ पर मेरा अभी कैमरा है जो यहाँ पर मैनुअल मोड में है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं एम लिखा हुआ है। तो अगर मैं इसे CA में कर दूँ तो उसको हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ जो हमारा जो मैनुअल मोड है। तो यहाँ पर ऊपर की तरफ हमारा मैनुअल मोड होता है। तो मैनुअल मोड में आप जानते हैं जैसे कि यहाँ पर हमें सब कुछ इसका सेट करना पड़ता है, जैसे shutter speed हो गई, Aperture हो गया और iso होगी। तो इन सबको हमें सेट करना पड़ेगा, उसके बाद हम पिक्चर को क्लिक कर सकते हैं। तो अगर आप बिगिनर हो तो आपको थोड़ी डिफ़िकल्टी होगी मैनुअल मोड को यूज़ करने में, थोड़ी प्रॉब्लम्स आ, आ सकती हैं आपको। तो अगर आप उसको ओवरकम करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि आप शुरू शुरू में CA Mode यानी कि Creative AUTO MODE का यूज़ करें और परफेक्ट पिक्चर को क्लिक कर सकें, तो उसके लिए आपको जो बेस्ट आपकी जो सेटिंग्स हैं वो आपको CA में ही मिलेगी। तो चलिए अब हम बात करते हैं क्रिएटिव ऑटो की। तो सबसे पहले मैं अपने कैमरे को यहाँ पर ऊपर से डायलर में से CA Mode में लगा देता हूँ। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं अभी मेरा जो कैमरा है वो यहाँ पर Creative AUTO MODE में लग चुका है। मेरे पास जो मॉडल है वो कैनन का 1500D है, जिसमें अभी मैं आपको आपको लाइव डेमो दूंगा और आपको पिक्चर क्लिक करके बताऊंगा। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ ऐसा जो आपको डिस्प्ले है वो देखने को मिल जाएगा CA Mode में। तो अगर आपको पिक्चर क्लिक करनी है तो यहाँ पर आप जानते हैं जैसे कि यहाँ पर एक क्यू लिखा हुआ है, आपको इसको क्यू को दबाना है और आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। ये आपको कुछ भी shutter speed, ISO या Aperture कुछ भी ऐसा सेट करने को नहीं बोलेगा। आप सिंपली इसमें से अपनी जो सेटिंग्स हैं वो सिर्फ आपको तीन सेटिंग्स, तीन से चार सेटिंग है जो आपको वो देखने को मिल जाएंगी। सबसे पहले आप यहाँ पर ऊपर देख सकते हैं स्टैंडर्ड सेटिंग। जब आप इसको सिलेक्ट करेंगे तो आपको जो अपना बेस्ट शॉट है वो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। ए वी शॉट्स आपको सेट करने के लिए यहाँ पर अलग-अलग से आपको टाइप मिल जाएंगी। जैसे आप यहाँ पर किसी को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे आपको देख सकते हैं यहाँ पर वीवर है, सॉफ्ट है, वार्म है, इंटेंस, कूल है, ब्राइटर है। तो तो आप सिचुएशन के हिसाब से यहाँ से इसको किसी को भी सेट कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो इसे स्टैंडर्ड सेटिंग पर ही रहने दें। तो इसके अलावा आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा बैकग्राउंड ब्लर। तो ये इसका एक मेन फीचर है। इसमें आपको जो अपना बैकग्राउंड ब्लर है वो कितना चाहिए वो आप सेट कर सकते हैं। आप इसको जितना लेफ़्ट की तरफ करेंगे उतना आपका जो बैकग्राउंड है वो ज़्यादा ब्लरी आएगा। अगर आप इसको जितना ऊपर की तरफ सेट कर देंगे यानी कि राइट की तरफ, तो आपका जो बैकग्राउंड है वो थोड़ा कम ब्लर आएगा और आपकी पिक्चर है जो वो शार्प आएगी। इसके अलावा आपको जो सेटिंग देखने को मिल जाती है ये आपको मिल जाती है सिंगल शूटिंग करना है, आपको कंटिन्यूस करना है या सेकंड लगाना है या टाइमर लगाना है, तो इसमें से आप वो सेट कर सकते हैं। इसके अलावा आपको एक और सेटिंग देखने को मिलेगी, वो आपकी है फ्लैश की। अब आप इसको में से फ्लैश को आपको ऑफ रखना है या ऑन रखना है वो आप सेट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर फ्लैश को ऑफ कर देता हूँ, तो मैंने यहाँ पर फ्लैश को ऑफ कर दिया है। इसके अलावा आपको यहाँ पर कोई भी सेटिंग देखने को नहीं मिलेगी और आप परफेक्ट पिक्चर क्लिक कर सकेंगे बिना आईएसओ सेट करे, बिना आपका जो shutter speed है उसे सेट करे और आपका Aperture प्रायोरिटी को सेट करे बिना। तो यहाँ पर आप परफेक्ट पिक्चर क्लिक कर सकते हैं इन तीनों सेटिंग्स को बिना सेट किए। तो यहाँ पर जो बैकग्राउंड ब्लर का ऑप्शन है वो ही मेन फीचर है, तो उसको आपको कैसे यूज़ करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। अभी मैं आपको एक लाइव डेमो फ़ोटो क्लिक करके बता देता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो शार्प है वहाँ पर मैं इसे अगर मीडियम में रखता हूँ तो देखते हैं कि मीडियम में हमारी जो पिक्चर है वो कैसी क्लिक होती है। तो अभी मैं इसे दूसरे मोड में कर देता हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हैं सामने मेरे एक टेडी बियर रखा हुआ है। अब मैं इसमें ही अपना जो पिक्चर है वो क्लिक करने जा रहा हूँ। तो अभी ये मेरी पिक्चर फोकस देन क्लिक, और ये मेरी पिक्चर अभी क्लिक हो चुकी है। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की जो मेरी पिक्चर है वो अभी यहाँ पर आ रही है। और आप देख सकते हैं बैकग्राउंड यहाँ पर कुछ मीडियम सा ब्लर है, तो हमारा जो टेडी बियर वो काफ़ी क्लियर दिखाई दे रहा है और हमारा जो बैकग्राउंड है, बैकग्राउंड में हमारे जो फ्लावर्स हैं वो थोड़े-थोड़े ब्लर आ रहे हैं। तो अब मैं इसे दोबारा से सेट करता हूँ। तो इसे अभी मैं जो अपना बैकग्राउंड ब्लर है अगर मैं उसे बिल्कुल ज़्यादा कर दूँ तो अभी हम देखते हैं हमारी पिक्चर पर क्या इफ़ेक्ट पड़ रहा है। तो इसे मैंने यहाँ पर सेट कर दिया एंड देन अभी मैं यहाँ पर इसकी पिक्चर क्लिक करने जा रहा हूँ। तो ये अभी फोकस और क्लिक, ये मेरी पिक्चर यहाँ पर क्लिक हो चुकी है। तो अभी मैं एक और पिक्चर को यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ। अभी मैं अपना जो बैकग्राउंड है उसको मैं पूरी तरह से यहाँ पर ब्लर कर देता हूँ या क्लियर कर देता हूँ। तो पहले मैंने यहाँ पर इसे पूरा ब्लरी करके खींचा था, अब मैं यहाँ पर एक फ़ोटो क्लिक करूँगा जिसमें हमारा जो बैकग्राउंड है वो बिल्कुल भी ब्लर ना हो। तो चलिए अब हम एक और पिक्चर को क्लिक कर लेते हैं।
और ये हमारी पिक्चर क्लिक हो गई। तो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ कि हमारी जो मैंने तीन शॉट लिए हैं, उन तीनों में हमारा क्या डिफरेंस आया है। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारी पिक्चर है, ये मैंने यहाँ पर मीडियम ब्लर में खींची थी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो टेडी बियर वो बिल्कुल क्लियर है और यहाँ पर बैक में हमारे जो फ्लावर्स हैं वो मीडियम से ब्लर हुए हैं। अगर मैं यहाँ पर नेक्स्ट पिक्चर की ओर जाता हूँ तो इसमें मैंने जो अपना ब्लर इफेक्ट है वो पूरी तरह से दिया हुआ था। तो इसमें आप देख सकते हैं हमारी पिक्चर पर क्या इफेक्ट पड़ा है। तो ये आप देख सकते हैं हमारा जो बैकग्राउंड है वो काफ़ी हद तक बिल्कुल ब्लर हो चुका है। यहाँ पर हमारे जो फ्लावर्स हैं वो बिल्कुल ब्लर आ रहे हैं और हमारा जो फ्रंट में टेडी बियर है वो क्लियर दिखाई दे रहा है। इसके अलावा मैंने एक और पिक्चर क्लिक की थी जिसमें मैंने जो अपना बैकग्राउंड है उसको मैंने बिल्कुल भी ब्लर नहीं होने दिया, यानी कि मैंने जो अपना ब्लर इफेक्ट था वो बिल्कुल कम कर दिया था। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो बैकग्राउंड है वो यहाँ पर काफ़ी क्लियर आ रहा है। तो आप देख सकते हैं डिफरेंस कितना ज़्यादा आ रहा है इन तीनों पिक्चर्स में। एक में तो बिल्कुल ही ब्लर है और एक में काफ़ी हद तक क्लियर है। तो फ्रेंड्स ऐसे आप अपने जो ब्लर इफेक्ट है उसको यूज़ करके परफेक्ट पिक्चर को क्लिक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।